हेलो स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे excretion chapter life process class tenth biology. अच्छा, हम सबको पता है कि plants अपनी बॉडी से ऑक्सीजन बाहर रिलीज़ कर देते हैं, एनिमल्स अपनी बॉडी से कार्बन डाइऑक्साइड बाहर रिलीज़ कर देते हैं। plants करते हैं through their stomata, animals through their lungs. अभी ऐसा करना ज़रूरी क्यों है? क्योंकि जो कार्बन डाइऑक्साइड है और ऑक्सीजन है वो एनिमल्स और plants के लिए यूज़फुल नहीं है, वेस्ट मटेरियल है। और अगर ये वेस्ट मटेरियल बॉडी में एक्यूमुलेट हो जाए, इकट्ठे हो जाए, तो वो टॉक्सिक हो सकते हैं, इसलिए उनको बाहर रिमूव करना बहुत ज़रूरी है। और ये जो प्रोसेस है जो टॉक्सिक मटेरियल या हार्मफुल वेस्ट मटेरियल को बाहर निकालने का, उसको बोलते हैं excretion. Excretion is a biological process by which an organism get rid of excess or toxic waste product of metabolism. Metabolism क्या है? मेटाबॉलिज्म रिफर करता है हर एक केमिकल रिएक्शन जो हमारी बॉडी में होता है। मेटाबॉलिज्म के टाइम कुछ यूज़फुल सब्सटेंस बनते हैं और कुछ हार्मफुल बनते हैं, मतलब वेस्ट मटेरियल बनते हैं जो हमारे काम का नहीं होता। अगर ये वेस्ट मटेरियल इकट्ठे हो जाए तब वो हमारे लिए हार्मफुल हो जाते हैं, टॉक्सिक हो जाते हैं, तो उनको एक्सक्रीट करना ज़रूरी है। अलग-अलग ऑर्गेनिज्म अलग-अलग तरीके से अपने वेस्ट एक्सक्रीट करते हैं। जैसे कुछ यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो सिंपली अपना वेस्ट मटेरियल अपने बॉडी के बाहर सराउंडिंग में डिफ्यूज़ कर देते हैं, जबकि मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म के पास स्पेशलाइज्ड ऑर्गन्स होते हैं ताकि वो उसको यूज़ करके अपने वेस्ट मटेरियल बाहर रिलीज़ कर सकें। जैसे ह्यूमन बीइंग के पास है एक्सक्रीटरी सिस्टम, और ह्यूमन बीइंग के एक्सक्रीटरी सिस्टम में होता है a pair of kidney, a pair of ureter, urinary bladder and urethra. जो किडनी है, ये किडनी आप देख रहे हैं, यही वो ऑर्गन है जो ब्लड को फिल्टर करता है और फिल्टर करके वेस्ट प्रोडक्ट को अलग करता है। जो वेस्ट निकलता है हमारी बॉडी से वो रहता है लिक्विड के फॉर्म में और उसमें रहता है, उसको बोलते हैं यूरिन। यूरिन इसलिए बोलते हैं कि उसमें जो मेन वेस्ट प्रोडक्ट होता है वो होता है यूरिया। किडनी में यूरिन फॉर्म होने के बाद वो यूरेटर के थ्रू चला जाता है यूरिनरी ब्लैडर में, वहाँ वो टेम्परेरी स्टोर रहता है और इस थोड़ी देर बाद हम उसको यूरेथ्रा के थ्रू बाहर रिलीज़ कर देते हैं। किडनी में यूरिन फॉर्म होता है, यूरिन फॉर्म होने के बाद यूरेटर के थ्रू वो जाता है यूरिनरी ब्लैडर में, जहाँ थोड़ी देर के लिए स्टोर होता है और फिर उसे यूरेथ्रा के थ्रू बाहर निकाल दिया जाता है।
How is urine produce? Urine produce करने के लिए हमारी किडनी में बहुत सारे फिल्ट्रेशन यूनिट होते हैं, that is called nephron. Nephron आप यहाँ डायग्राम में देख सकते हैं। सबसे पहले देखिए कि यहाँ पे है glomerulus. Glomerulus is cluster of capillaries. ये कैपिलरीज का क्लस्टर है। जब ब्लड यहाँ एंटर करता है इस क्लस्टर में, क्योंकि कैपिलरीज का वॉल थिन होता है, तो उसमें से चीज़ें फिल्टर होकर चली जाती है बोमेन कैप्सूल। बोमेन कैप्सूल एक कप लाइक स्ट्रक्चर है। It is one end of the nephron, one end of the tubular part of the nephron, and it is cup like structure. अब ग्लोमेरुलस से चीज़ें फिल्टर होकर चली जाती है बोमेन्स कैप्सूल में, और जो फ्रेश ब्लड है, क्लीन ब्लड है, वो यहाँ आर्टरी के थ्रू आगे बढ़ने लगती है। लेकिन शुरुआत में जब ब्लड फिल्टर होता है तो वेस्ट प्रोडक्ट के साथ साथ कुछ यूज़फुल प्रोडक्ट भी, जैसे glucose, amino acid, water, some salt, ये भी फिल्टर होके फिल्ट्रेट में चले जाते हैं, पर बॉडी को उनको रीएब्जॉर्ब करना होता है। तो जब ये जो ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर दिख रहा है, यहाँ जब waste product with useful product move कर रहा होता है, तब जो, अ, ब्लड वेसल्स आपको दिख रहे हैं वहाँ रेड और ब्लू कलर में, वो उनको रीएब्जॉर्ब कर लेते हैं। जो यूज़फुल थिंग है वो रीएब्जॉर्ब होके वापस ब्लड वेसल्स में चल जाते हैं, और सिर्फ जो वेस्ट मटेरियल है, जो यूरिन है, वो आगे बढ़ के पहुँचता है कलेक्टिंग डक्ट में। कलेक्टिंग डक्ट यूरिन को पोर कर देता है यूरेटर में, और यूरेटर के थ्रू यूरिन पहुँचता है यूरिनरी ब्लैडर में। यूरिनरी ब्लैडर एक्सपेंड होता है, जिससे हमारे नर्व को मैसेज जाता है कि हम उस यूरिन को यूरेथ्रा के थ्रू बाहर रिलीज़ कर दें। इस तरीके से हमारी बॉडी में यूरिन फॉर्म होता है और बाहर रिलीज़ होता है। बात है कि कितना वाटर रीअब्जॉर्ब होता है जब यूरिन मूव कर रहा होता है nephron के ट्यूब पार्ट में। तो दो चीज़ें मैटर करती है। एक तो हमारी बॉडी में कितना वाटर है ऑलरेडी। अगर हमारे बॉडी में सफिशेंट वाटर है तो कम वाटर रीअब्जॉर्ब होता है और ज़्यादा वाटर यूरिन के फॉर्म में बाहर निकल जाता है। और अगर हमारी बॉडी में वाटर कम है तो ज़्यादा से ज़्यादा वाटर रीअब्जॉर्ब हो जाता है। दूसरा ये है कि कितना वेस्ट है। अगर वेस्ट ज़्यादा है तो ज़्यादा से ज़्यादा वाटर बाहर निकलता है यूरिन के फॉर्म में उसको क्लीन करने के लिए, और कम वाटर रीअब्जॉर्ब होता है। अगर वेस्ट का अमाउंट कम है तो कम वाटर बाहर निकलता है यूरिन के फॉर्म में और ज़्यादा से ज़्यादा वाटर रीएब्जॉर्ब हो जाते हैं।
Excretion in plants. Plants के पास तो किडनी नहीं होता, तो वो कैसे एक्सक्रीट करते हैं? प्लांट्स बहुत सारे अलग अलग तरीक़ों से अपने वेस्ट को एक्सक्रीट करते हैं, जैसे गैसियस वेस्ट को स्टोमेटा के थ्रू निकाल देते हैं, एक्सेस वाटर को भी स्टोमेटा के through by the process of transpiration बाहर रिलीज़ कर देते हैं। बहुत सारे वेस्ट प्रोडक्ट प्लांट सेल के वैक्यूल में स्टोर हो जाता है। कुछ वेस्ट प्रोडक्ट प्लांट के लीव्स में चले जाते हैं और फिर प्लांट्स उन लीव्स को गिरा देता है। कुछ वेस्ट प्रोडक्ट रेजिन्स और गम्स के फॉर्म में ओल्ड जाइलम में स्टोर हो जाते हैं और बहुत सारे वेस्ट प्रोडक्ट रूट से बाहर सॉइल में डिफ्यूज़ हो जाते हैं। इस तरीके से प्लांट में भी Excretion होता है। यहाँ पे हमारा ये चैप्टर ख़त्म होता है इस टॉपिक के साथ। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो, समझ आया हो, तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए। Thank you.